अच्छ सुनू, सब्सक्राइब करते वत ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ओनलाइन आऊ, तो तुम्हारे फोन की भी घंड़ाइब नमस्कार दोस्तो, आप सभी का स्वागत है, हमारे यूटीब चनल पर तो दोस्तो, आज आपके ले एक नए वीडियो आ रही है, और आज हम इस वीडियो में डिसकर्स करेंगे आपके यूटी बीटी सी डियालेट एडमिशन दो हजार उननिस, तो दोस्तो, सबसे पहला कुश्चन कैसे देखना है कि कहां पर कितनी सीटे हैं खाली, तो अलॉटेट और वेकंट सीट दोस्तो देखना है, ए अपॉन वी, तो यहां पर allotted होता है, तो काफी बच्चे confused होते हैं कि यह का मतलब होता है, उपलब्द, available, IRCTC से है, दोस्तो जब आपर टिकट करते हों तो वहां पर ए लिखा रहाता है, available, तो वो अलग चीज़े, तो वो सीटी confusion थी, तो दोस्तो चले, इसमें आप डिसकर्स करेंगे कि phase 2 क counseling कब से शुरूँगी, पहला question आप लोगों का, तो दोस्तो इसका अंतर हो जाएगा 16 अगस्त, तो काफी बच्चों के सवाल आ रहे थे, हाँ तो एक यह और दोस्ते इस वीडियो में discuss करेंगे कि कैसे देखना है कि कहां पर कितनी सीटे हैं खाली, तो दोस्तो फिलाल अभी समय प्रयाज करते हों, तो इसके लिए आप comment box में इसका link देदेंगो, तो दोस्तो लिंक में आप लोग क्लिक करके open करेगा, और कोसित करिएगा कोलने के और हर 15 अबलिफ में try करते रहें, जब भी कुल जाए, तो दोस्तो इसका कोई समय निश्यत नहीं होता, ऐसा नहीं कि साइट proper work करती है, दिन में तो और भी busy हो जाती है, और दोस्तो जाने क्या होगा निया रूज, जी हां दोस्तो और एक सवाल और सभी बच्चों का रहा था, कि जिनको face one में college a lot हो गया है, क्या उन्हें मौका मिलेगा, तो दोस्तो इस सवाल का अंसर अभी तक फिलाल ऐसा लग रहा है, कि अभी तक देखिए, इसका कोई official notification नहीं आया है, पहली बात आप इसको समझदा होगा, अभी तक दोस्तो इसका कोई भी official notification नहीं है, कि जिनका college a lot हुआ है, उन्हें मौका मिलेगा या नहीं, देखिए जो पहला रूल आया था, दोस्तो उसमें यह लिखा थ है, तो यहाँ पर अभी तक दोस्तो clear नहीं है, लेकिन उमीद दोस्तो यही की जा रहे है, कि जिन बच्चों को पहली बार college a lot होगा और जिन्होंने जानबुच कर college नहीं लिया है, उन्हें सायद मौका ना मिले, दोस्तो इसलिए उनको मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि वो ब बच्चों नहीं जान बुच कर college लेकर छोड़ा है, तो दोस्तो ऐसे बहुत से college है, जैसे अब डैट की बात कर ले, जहां पर 200 सीटे थी, वहां पर 191 सीटे तक a lot हो गई, लेकिन final में भरते भरते 150-160 सीटे ही बर पा रहे हैं, कहीं 156-160, अब बताइए इसने बच्चों न ले पाएंगे, जिस भी college में अगर आपका मन हो, जाहिए direct admission अप ले सकते हैं, तो दोस्तों का फिलाल हम प्रॉपर वीडियो अगली जल्दी upload करेंगे, और अभी तक फिलाल ऐसे कोई ख़बर आई नहीं है, लेकिन उमीद दोस्तों यही है, कि उनको मौका सहद ना मिले, अ आप दोस्तों आज के ख़बर के आई, अगबार में उसको भी देखते हैं, कि डेलेट 2019-2022 चरण का प्रॉपर 16 से होगा, यह दोस्तों आज आज आपके अख़बारों की ख़बर, ठीक है, डेलेट 2019-20 में प्रॉपर के लिए दूसरे चरण का seat allotment 16 अगस्य सुरू हो कि 1,38,000 बच्चों ने कहीं न कहीं सभी बच्चों को college allot हो गया, और सभी बच्चों ने कितने बच्चों ने वाँ seat छोड़ दी दी, कि लगवग यहां पर 40,000 और यहां पर 20,000, तो लगवग दोस्तों 50,000 से अधिक बच्चों ने college लिया ही ने, मतलब को college allot हो गया और ज 26 अगस से शुरू हो चुका है, प्रदेश के 66 जिलाय सिच्चा एवं प्रसिश्चर संसान, diet में 10,600 और 3,087 नीजी कालिजों में डेलेट की 2,18,0550 सीटे, diet में अधिकांस्ता आरचित वर्ग की सीटे ही बची है, देखे जिन बच्चों के आरचित वर्ग है दोस्तों, दे में अधिकांस्ता आरचित वर्ग की सीटे बची है, 16 अगस को ही अप्यक्तिव की मेरिट वर रैंकिंग वेबसाइट पर अप्लोड कर दी जाएगी, तो 16 अगस को दोस्तों आप लोग की मेरिट और रैंकिंग, फिर से आने वाली है तो ये अच्छी खबर हो सकती है कि दु तो दोस्तों ये एक अच्छी खबर होगी आप लोगों के लिए, तो फिलाल अभी थोड़ा सा आपको वेट एंड वाच करना पड़ेगा, और देखिए जाने क्या होगा नया रूल, दोस्तों नया रूल में मतलब यही रहेगा, आप लोग का तुरंस कॉलेज अलॉट्मे अपने कॉलेज लेकर जाना पड़ेगा, तो लेकिन वहाँ एक अच्छी प्रॉपर फाइल बना के ले जाएगा, और अपने कॉलेज से बात कर लिजेगा, क्योंकि उनको क्या-क्या चाहिए होगा, क्योंकि सभी कॉलेज वाले अपने अलग-अलग तरीखी से मांग रहे है लेकिन कॉलेज व्लत लें वाले केरेक्टर सर्टिफिकेट मांग रहे हैं, और कुछ ecology क्यरें नहीं, दोगे तो भी चल जहेगा, कुछ जगे दोस्वेज ट्रांसपर सर्टिफिकर मांग रहें, तीसी, और कुछ जगे कारे बिलेगा तो सभी कॉलेज वालें के अपनी अप परिसान करने के लिए नहीं ये भी दू वह भी दू जो बेसिक चीजे दोस्तों मागी गई हम आपको बता दे रहे हैं पहले आपका दोस्त दस हजार प्रेक्ट लेटर प्रिंट होगा पहले प्रेक्ट वही होगी ठीक है पहला नमबर उसके बाद दोस्तों आपका हाई स्कू देना पड़ेगा कि आप लोग कब तक दे देंगे उसमें देट मत मेंसें करिएगा कि हम 6 में दिम दे रहे हैं ऐसे लिख दीजेगा कि जब भी हमारा आएगा हम दे देंगे ठीक है तो पहले दोस्तों ये कुछ आपके इंपोर्टन चीजे पहली चार चीज़े होगे कि इ देना यहीं देना है तो इतनी चीजें दोस्तों कम से कम आपके पास पूनीजी जबाफ at विच्छ क्लीने जाये उसके रिचुतों आपको आइंप या डे रखा है वो आपको देना पड़ेगा और उसके बाद दोस्ते एक important चीज आता है आपका सपत प्रमाण पत्र सपत पत्र है ठीक है सपत पत्र है दोस्तों आप एक बनवाल लेंगे अपने में यह बोलेंगे कि हम college नहीं आते हैं या हम कुछ गलती में पकड़े आते हैं तो इसके जिम् कुछ कॉलेज में मांग रहे तो आप वह चले तो प्रमाण पत्र अपना देंगे जहांसे आपने graduation कर रखा वहाई से जाकर बनवा सकते हैं ठीक है वह ज्यादा बेटर रहें गया character certificate दोस्तों के बाद और तो कुछ ज्यादा खास important है दोस्तों और वह सब्सक्राइब कॉले प्राइविट कॉलेज वाले कमाई करने कंको जडिया होता है तो पैसे तो आप से लेकर रहेंगे वह मानने वाले नहीं तो दोस्तों आपको deal करनी कहा पर 1000 देना कहा पर 3000 तो आप भी सोचते हैं रितने बड़े college में तो कैसे इनको मना कर सकते हैं कि bargaining तो कर नहीं सकते हैं कि दॉसको करना पड़ेगा वह दोस्तों आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होने वाला अलॉट्मेंट लेटर उसके बाद इतनी चीज़े कम से कम आप ले कर जाएंगे तो आपका admission रुकेगा नहीं याद रखना है सपत्र जाती प्रवाण पत्र निवास प्रवाण पत्र और यह का आपका ID कार्ट, ID प्रूब दोस्तों और सपत्र यह सब चीज़े नहीं होगे तो दिक्कत आएगी दोस्तों क्योंकि यह सब आपको लगेगा और आपको समय भी ले सकते हैं और यह जियाद रखें दोसों जिन बचों के नंबर थोड़े ज्यादा हो रहे है गलती हुई है अगर phase 2 की counseling से भी आप जाएंगे तो भी आपको दिक्कत आएगी दोस्तों होगा क्या मतलब जैसे कि आपने intermediate में जैसे 500 नंबर का paper होता है दोस्तों अगर उसमें से आपने 400 नंबर पा रखें और गलती से दोस्तों आपने 410 नंबर डाल दिया तब आपका admission online process में नहीं होगा अगर दोस्तों इसी जगए आपने 410 की जगए गलती से आपने 390 नंबर डाल दिया तो मतलब आपकी merit का में और आपको college तब भी लाउट होगा तब आपको दोस्तों वह college मिल जाएगा जिस भी college मिलेंगे तो correction होकर सही हो जाएगा लेकिन हाँ ज्यादा है तो फिलाल यह सब चीज़े दोस्तों आप लेकर जाएंगे admission आपको हो जाएगा और दोस्तों नेया रूल में दोस्तों यह सीखनी है कि इस्ट्रा classes कैसे अटेंड करना है इस्ट्रा क्लास तो फिलाल हमको नहीं लगता कि किसी भी private college में होने वाली है और सरकारी college के दोस् बच्चों को रूज बुलाते हैं college में पढ़ाई हो या ना बच्चों को रूज जाना पड़ेगा फस्स समेश्टर में दोस्तों आपको थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा जो आपका पहला समेश्टर होता दोस्तों इसमें सोड़ा classes जाता चलती है उसके बाद से आपको सीधे लक्री लगती क्योंकि आपको दोस्ते इसी पता होगा जैसे पुळिस की या कि सी भ॥मित होते हैं पहले मह recognized, छे लया Υे वे वेतन आपका सुरू होता है तो यही चीज आपको पता होनी चाहिए तो आप लोगों आप ट्रेनिंग में जा रहे हैं तो टीचर बनके जा रहे हैं ठीक है तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे एगली वीडियो में तब तक की लिष्टे कनेक्टेड और दोस्तों अगर आपको कैसे और कहा देखने आप ल